So all right hey guys आप सबका welcome है मेरे इस चैनल में। मेरा नाम है Saarvendra और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram पे। यहाँ मैं बहुत सारे मैनिपुलेशंस डालता हूँ और tutorial डालता हूँ picsart के, तो आप वहाँ से PNG भी इसकी डाउनलोड कर सकते हैं। आज ये मैं डिस्कस करूँगा कि कैसे बनाया हो गया आप picsart के अंदर। और जल्दी जल्दी से अगर आपको PNGs download करनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन है, आप जाके Link पे क्लिक कर सकते हैं। ईजिली आपको टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाओगे, जहां 5000 से भी ज़्यादा लोग पहले से ही ज्वाइंड हैं। सो आप भी जल्दी से ज्वाइन हो जाओ। टेलीग्राम ऐप आपको प्ले स्टोर पे मिलेगी, आपको वहां से डाउनलोड करनी पड़ेगी टेलीग्राम ऐप। और यहाँ पे जल्दी से 25,000 होने वाले हैं यार फॉलोअर्स, जल्दी कर दो इसे। और अपना मैं हैशटैग Saarvendra में जो अभी पोस्ट आई है टॉप रिसेंट में, तो मैं ज़रूर इनको लाइक करूंगा और जो भी बढ़िया लगेगी मुझे पोस्ट मैं उन्हें ज़रूर बताऊंगा कि यार क्या क्या इंप्रूवमेंट करनी है या आपकी फ़ोटो कैसी बनी है। सो यहाँ मैं फ़ोटोज़ लाइक कर देता हूँ सबकी जल्दी जल्दी। लाइक इसमें थोड़ा इम्प्रूव करने की ज़रूरत है भाई, थोड़ा और इस पर कॉम्पोजिशन पे वर्क करना है। अदर मॉडल यूज़ मत करो यार, अपने आप को यूज़ करो हमेशा। और ये देख लेते हैं एक बार, लाइक ऐसे ही है simple. And this is Ganesh भाई, आपका कंसेप्ट बहुत अच्छा लगा मुझे देख के, ये नॉलेज वाला आपने बहुत अच्छा बना रखा है। और लाइक ये, ये भी सही है, सहानी क्रिएशंस भाई, आपने बहुत अच्छा ये कंसेप्ट क्रिएट कर रखा है, अगर आपने उठाया नहीं है तो कहीं से। और ये कोट है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता यार, कोट में भी फ़ोटो अच्छी थी। सो, इसमें दिस इज़ गणेश की मुझे बहुत अच्छी लगी फ़ोटो। सो स्टार्ट करते हैं जल्दी से picsart के tutorial के साथ, और इस फोटो का tutorial है। सो जंप करते हैं picsart के अंदर, फटाक से यहाँ से आ जाता हूँ और ये स्किप करता हूँ और स्टार्ट करता हूँ अपने फ़ोटो एडिटिंग tutorial के साथ। और यहाँ से मैं सबसे पहले बीजी निकाल लेता हूँ। सो बीजी इस बार ऐसा ही है, कोई मैंने क्रिएट नहीं कर रखा है, जस्ट ऐसा ही है पहले से B N G, B G. सो इसमें सीढ़ियाँ हैं और ये रिंग पहले से बनी हुई है, और ये लाइक इसे हेलो बोलते हैं हम, हेलो लाइक भाषा में बोलते हैं। ये जब सन का कुछ होता है यार, कुछ ओवर अमावस्या टाइप वो होता है, उसके लिए था। ए यार ये गलती से बंद हो गया। थोड़ा टाइमर को उधर ले आता हूँ और फोर का डी एन डी ऑन कर देता हूँ यार, नहीं तो नोटिफिकेशंस आती रहेंगी और प्रॉब्लम जनरेट होती रहेगी। सो यहाँ फिर अब सबसे पहले मैं ऐड में जाता हूँ और यहाँ से मुझे ऐड करने हैं लाइक ये क्लॉथ, ठीक है। और क्लॉथ में कुछ नहीं है, डायरेक्ट आपको जाना है, अच्छे से ऐड करना है, लाइक जहाँ भी आपको चाहिए। तो यहाँ परफेक्ट है।
ठीक है, उसके बाद ऐड फोटो में फिर जाना है अपने और यहाँ से विंग्स ऐड करने हैं। सो विंग्स भी पहले से ही क्रिएटेड है, कोई वो नहीं है कि यार मेरे पे पड़े हुए थे, मैं मैंने ये कर रखा है वो कर रखा है। ये जिस भी अकॉर्डिंग रहते हैं मैं उतना ही रखता हूँ और ये मुझे सही लग रहा है वैसे। लाइक अगर मैं फ़ोटो में भी देखूँ तो थोड़ी ऊपर स्पेस है इसमें, सो यहाँ टिक कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आता है कि मुझे अपने आप को ऐड करना है और सब पूछते हैं यार रिम लाइट कैसे ऐड करते हो। यार रिम लाइट देखो एक सिंपल सी टेक्निक होती है, अगर आप अपने पीछे कोई बल्ब टाइप ग्लो कर लोगे, लाइक सॉफ्ट बॉक्स होता है जो, तो उससे आपको जो लाइट पड़ेगी आपके नेक वैक हैट पे हर जगह, तो उसकी वजह से आपको रिम लाइट क्रिएट करने की नहीं भी ज़रूरत पड़ेगी। लाइक एक्स्ट्रा वर्क नहीं करना पड़ेगा आपको रिम लाइट के अंदर और आपका रिम लाइट वाला वर्क बच जाएगा। लाइक थोड़ा आप स्मार्ट वर्क करेंगे उस टाइम पे। सो स्मार्ट वर्क पे ज़्यादा फोकस करें और लाइक अपने पीछे कोई बल्ब, एलईडी या कुछ भी जिस कलर की आपको रिम लाइट चाहिए उस कलर का कुछ ना कुछ लाइट ज़रूर रखें जिससे आपके बॉडी पे रिम लाइट क्रिएट हो। और फिर बाद में उसको ब्रश से थोड़ा सा एनहेंस भी कर सकते हो, नहीं तो सिंपल जैसी रिम लाइट है आप वैसी भी रख सकते हो। लाइक जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे अगर मुझे रिम लाइट भी क्रिएट करनी होगी, लाइक अभी मैं बताता हूँ कि रिम लाइट क्रिएटिंग की आपको जैसे ये हैट पे है और इस साइड हैट में नहीं है, तो यहाँ पे आपको आना है ड्रॉ में। ड्रॉ में आप जैसे ही जाओगे और फिर यहाँ से लाइक कलर आप सेलेक्ट कर लेना अच्छा खासा, पिन टूल से हो जाएगा आराम से। ये वाला ग्लो सबसे अच्छा है तो यहाँ रख देता हूँ मैं ग्लो। और उसके बाद ओपेसिटी में आना है, ओपेसिटी लो रखनी है, साइज़ भी छोटा ही रखना है और सेट कर देना है। और फिर आना है यहाँ पे, सिंपल आपको बताता हूँ अभी, ये ऐसे ऐसे ड्रॉ कर लेना आराम से, लाइक ठीक है। अभी डरना मत कि यार आउट चली गई है, थोड़ा वो हो गया है, ये हो गया है। और फिर ना थोड़ा सॉफ्टनेस हाई रखना, ओपेसिटी हाई रखना और ब्रश का साइज़ छोटा रखना, थोड़ा हार्ड ही रखना ब्रश, ठीक है। और फिर यहाँ से इरेजिंग चालू करना आप। सो उसे नैरो करते लाओगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे कितने परफेक्ट से रिम लाइट खुद ही क्रिएट हो जाएगी और आपको करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हो आराम से क्रिएट हो गई रिम लाइट, कोई मुझे इशू ही नहीं आया जितना आप कहते हो कि यार रिम लाइट नहीं बन रही, रिम लाइट नहीं बन रही। थोड़ा सा टाइम देना होता है जस्ट और थोड़ा साफ से करना होता है, थोड़ा टाइम लगता है यार। मेरे को भी एक दिन से नहीं आ गई है, मेरे को भी एक साल लगा है रिम लाइट क्रिएट करने में। सो टाइम लगता है, मेहनत लगती है थोड़े सी, आप भी करोगे सही से तो आ जाएगा आपको भी। तो यहाँ देख सकते हो कितने आराम से मैंने रिम लाइट क्रिएट कर ली है।
और फिर अगर कम ज़्यादा करनी हो तो यहाँ से ओपेसिटी से आप कर सकते हो और ईजिली कर सकते हो। सो, यही था यार रिम लाइट के लिए। इससे ज़्यादा मैं आपको समझा नहीं सकता रिम लाइट का। और इजी है यार बनाना। एक रिम लाइट की शायद मैंने वीडियो डाल रखी है picsart में कैसे बनाते हैं तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा शायद लिंक अगर मिलेगी मुझे, नहीं तो आप चैनल पे ज़रूर सर्च करें, अवेलेबल है वहाँ पे। फिर मैं ऐड करता हूँ यहाँ से ये मार्क। ये मार्क की PNG मैंने पहले भी दे रखी है, पहले वाले ट्यूटोरियल्स में भी है, मैंने यूज़ करा है इसे। और यहाँ पे आराम से प्लेस करना है और फिर इसको लाना है मेरे को ब्लेंड में और ये है ओवरले में, ठीक है। ओवरले में ला के टिक डन कर देना और वो बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। ये पिछली बार ज़ॉम्बी वाला जो कंसेप्ट था, ज़ॉम्बी एकोलिप्स या कुछ भी करके नाम है उसका, वो वाला यार उसी में था ये वाला, ठीक है। तो आप इजीली वहाँ से भी ले सकते हो इसे। और उसके बाद मैं यहाँ चेन ऐड कर देता हूँ। सो ये चेन को मैंने कट आउट कर रखा है पहले से और ईजिली से कट आउट करा है क्योंकि एक तो ये PNG थी और इसे बनाने में ही मुझे अराउंड तीन घंटे या चार घंटे लग गए थे। सो मैं नहीं चाहता कि यार मैं tutorial पे इतना टाइम वेस्ट करूं और कोई चार घंटे का tutorial तो देखेगा नहीं। सो, इसलिए मैंने डायरेक्ट रखा है और ये प्लेसिंग ईजिली है और इसमें हर चीज़ पहले से एडेड है, आपको कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं लाइक कि यार सेट नहीं हो रही है PNGs अकॉर्डिंग ही मैंने बनाया है कि हर किसी के हाथ पे सेट हो जाए। तो यहाँ आप चेक कर लेना ईजिली, ठीक है, और ऐसे रखना, ठीक है। और इसमें रिम विम की आपके बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर आपको जानना ही है कि रिम कैसे बनती है ये वाली, तो मैं इधर की साइड आपको बना के बता देता हूँ। लाइक होता है किसी किसी को यार सीखना होता है कि आप कैसे कैसे क्रिएट करा है, कैसे नहीं क्रिएट करा है। सो यहाँ से आपको ग्रीन कलर लेना है कोई भी अच्छा सा, ठीक है। ग्रीन कलर लेने के बाद यहाँ आपने ओपेसिटी थोड़ी हाई रखनी है, लेकिन साइज़ छोटा रखना है, अराउंड छः से सात पिक्सल तक, आठ भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ मैं ड्रॉ करता हूँ एक बार। सो यहाँ ऐसे जब आप लेके आओगे, वो थोड़ा लाइट कलर है इसलिए होता है वो है लाइक यहाँ पे ऐसे, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ से आपने इरेज़र लेनी है और इरेज़र से आ, और इसे इरेज़र को शार्प कर लो आप थोड़ा सा ओपेसिटी को, और हार्डनेस इसकी थोड़ी हाई रखो, ठीक है, इस बार, क्योंकि जब इस पे ड्रॉ करते हैं हम तो थोड़ी हार्डनेस ज़्यादा चाहिए होती है। सो यहाँ हार्डनेस से आप देख सकते हैं और उसे धीरे धीरे कट करें वहाँ से ईजिली। अब इसी चीज़ में मुझे तीन से चार घंटे लगे थे, तो यार tutorial में बताना, हर चेन पे पेंट करके दिखाना, यार ये तो पॉसिबल हो ही नहीं पाएगा और कोई वॉच नहीं करेगा इतना बड़ा tutorial. मैंने डाल रखे हैं एक एक घंटे के, किसी ने अभी तक वॉच भी नहीं करे हैं।
सो आप देख सकते हैं यहाँ ईजिली मैंने वो रिम सेम क्रिएट कर दिया, बस जस्ट कलर में अलग है वो, ठीक है। और फिर उसके बाद आपने यहाँ से स्क्रीन में कर देना है तो वो और अच्छे से ग्लो हो जाएगी अगर होना होगा तो उसे, ठीक है। तो यही तरीका है रिम का ग्रो करने का यार, और कुछ नहीं है। और रिम ऐसे ही क्रिएट होगी, नीचे लाइट कलर है। अगर मैं यहाँ कलर पिकर से आ, ये वाला कलर लेता हूँ और यहीं पे ड्रॉ करता हूँ वही सेम चीज़, तो कुछ ऐसे होगी अब। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे, और फिर इसको इरेजर से लेके यहाँ से हटा दूँ। सो अब आप देख सकते हो वो सेम ही चीज़ वहाँ पे क्रिएट हो गई है और कोई वो नहीं है, इतना फ़र्क नहीं है उसमें। और यहाँ से ऐसे सिंपल सिंपल, तो इतना इतना आपको टाइम हर जगह वेस्ट करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे कलर अलग है और यहाँ पे वो दोनों सेम सेम ही दिख रही हैं। जस्ट अब मैं इसे हटा देता हूँ क्योंकि वो थोड़ा ऑड लगेगा, शायद क्लियर पे हो जाएगा। हाँ, तो यही है, ऐसे में आपको थ्रू पूरा चेन करना है, एक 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 एक। तो इसमें मुझे बहुत टाइम लगा था, इसलिए मैंने सोचा कि इसकी पूरी PNG ही दे दूँ आपको, बजाय बताने के बता भी दिया है मैंने, तो आप भी आराम से इसे क्रिएट कर सकते हो। और फिर ऐड फ़ोटो में आना है आपने, और ये कलर है पूरा, और ये जस्ट सिंपल है, वो जो पी एन जीज़ मिलती है नेट पे ग्लो वाली, तो वो वाली PNG ली थी मैंने ग्रीन कलर की, और उसे बस यहाँ प्लेस करा था कि मुझे ग्लो मिले कि कोई सोर्स होना चाहिए लाइट का, तो सोर्स दिखाने के लिए मैंने यहाँ रखा था और यहाँ इल्यूमिनेट यूज़ कर रखा था। सो इल्यूमिनेट पे बहुत ही लोग कमेंट कर रहे थे कि यार आप हो या ये नहीं हो, तो यार मैं कहीं नहीं हूँ, मैंने जस्ट एज फन के लिए डाला था, कोई कुछ वो मोटिव नहीं था मेरा। और उसके बाद ये डस्ट स्पेकल्स होते हैं और इसे ईज़िली ऐड करना होता है, और ये यहाँ लेके आना है और आपने यहाँ से ब्लेंड मोड चेंज करना है स्क्रीन पे, सो ये अपने आप सेट हो जाती हैं और कोई इसका इशू और पंगा नहीं आता है मोस्टली केसेस में। और इसको अब मैं सेव कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये फ़ोटो यहाँ पे डन हो गई है। अब सो फ़ोन को टिल्ट कर लेता हूँ और जो अब कलर ग्रेडिंग है वो जस्ट ध्यान ध्यान से करनी है, क्योंकि इस बार टेम्परेचर कलर ग्रेडिंग ज़्यादा है। लाइक ब्लू टोन चाहिए थी तो यहाँ देखिए ब्लू टोन यहाँ से अचीव होती है, और थोड़ा सा अगर आप टेंट ऐड करोगे तो वो ब्लू परफेक्ट हो जाता है, लेकिन मुझे इतना भी नहीं चाहिए। टेंट को मैं माइनस तीन तक रखूँगा और वाइब्रेंस सेचुरेशन से आप थोड़ा सा हाई ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ आना है, एक्सपोजर में मेन काम होएगा इसका, आ, क्योंकि मेन एक्सपोजर के लिए ही है, और यहाँ से आप ग्लो अच्छा कर सकते हैं और वाइट्स इंक्रीज़ करके, ठीक है। और कॉन्ट्रास्ट थोड़ा सा लो ही रखना, ठीक है। एक्सपोजर थोड़ा बढ़ा सकते हो अराउंड इतना, ठीक है, और ये मेनली रहता है इसका कलर ग्रेड का। मैं इससे ज़्यादा सिंपल कलर ग्रेड नहीं करता और इतनी रखता हूँ। और थोड़ा विनिएट डाल दो, विनिएट से आपका सेंटर इफेक्ट ज़्यादा अच्छा आता है। और क्लैरिटी पे तो ज़्यादा वर्क करना होता है हमेशा। क्लैरिटी और डी हेज से आप ग्लो ले सकते हो। लाइक मुझे इस बार डी हेज नहीं ज़्यादा चाहिए, इतना ही चाहिए। एंड रफली ये उतना पहुंच गया है। और नॉइस रिडक्शन भी थोड़ा डाल देता हूँ और कलर। सो यहाँ से यहाँ तक आ गए हैं हम जस्ट। अब गलती से मिनिमाइज हो गया। हीलिंग ब्रश में नहीं आना है हमें। मिक्स और थोड़ा सा जो ये ब्लू है उसे सयान की तरफ कन्वर्ट करना है मुझे ये। और फिर जो ग्रीन है उसको थोड़ा और येलोइश ग्रीन करना है और उसकी सेचुरेशन इंक्रीज़ करनी है कि वो पॉप होए। सो, यहाँ पे मुझे ये डन लग रहा है, ठीक है। अब मैं इसे कर देता हूँ share, save to device. So thank you guys, आपने मेरी वीडियो को यहाँ तक देखा और चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें यार ऐसे tutorial के लिए जल्दी से। और इस पे भी ट्वेंटी थाउजेंड होने वाले हैं, जस्ट करीब पहुँच गए हैं यार। आप जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करते जाओ और ऐसी ऐसी वीडियोस मैं डालता रहूँगा। PNG डिस्क्रिप्शन में आप जल्दी से डाउनलोड कर सकते हो। And thank you guys and peace and support.